Welcome to LearnTogether। मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं केमिस्ट्री के महत्वपूर्ण प्रश्नों को जो कि एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं। यहाँ से हर एक एग्जाम में कोई ना कोई क्वेश्चन आता है और बार-बार क्वेश्चन आता है, तो इसलिए ये चैप्टर बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो जाता है। तो अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो देखिए, अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। आते हैं अपने पहले प्रश्न पर। आधुनिक रसायन विज्ञान का जन्मदाता किसे कहा जाता है? प्रिस्टले को, शीले को, लेवाइसिले को और बोल्हर को। तो यहाँ पर सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी, बोल्हर को। केमिस्ट्री शब्द की उत्पत्ति हुई मिस्र से, ईरान से, कनाडा से, इराक से। Right answer is option number one, मिस्र से। सामान्य मानव शरीर में कौन सा तत्व सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? Oxygen, carbon, hydrogen, nitrogen. Right answer is option number A, oxygen. Kapoor को किस विधि से शुद्ध किया जाता है? ऊर्ध्वपातन, आसवन, वर्ग लेखन, निर्वाह आसवन। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, ऊर्ध्वपातन। गैसों के विसरण नियम प्रतिपादित किया ग्राह ने, चार्ल्स ने, बॉयल ने, एवोग्रा एवोगाड्रो ने। तो राइट आंसर हमारा होगा ऑप्शन नंबर डी, एवोगाड्रो। हवा निम्नलिखित में से क्या है? तत्व, यौगिक, मिश्रण, ठोस। Right option is option number C, मिश्रण। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व धातु है? नाइट्रोजन, कार्बन, गंधक, sodium. Right answer is option number D, sodium. निम्नलिखित में से कौन भौतिक परिवर्तन है? दूध से दही बनना, लकड़ी का जलना, बर्फ पिघलना, लोहे में जंग लगना। Right answer is option number C, बर्फ पिघलना। भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण किस राज्य में किया था? उत्तर प्रदेश, बिहार में, राजस्थान में, केरल में। Right option is option number C, Rajasthan में। एक से अधिक धातुओं के मेल से बना पदार्थ मिश्रण, उपधातु, यौगिक, मिश्र धातु। Option number B is right answer, उपधातु। साबुन किसके साथ मिलकर कम झाग देता है? कठोर जल, मृदु जल, शुद्ध जल, खनिज रहित जल। Right option is option number A, कठोर जल। रेडियो सक्रियता की खोज की रदरफोर्ड ने, मैडम क्यूरी ने, हेनरी बेकरेल ने, आइंस्टीन ने। Right answer is option number C, Henri Becquerel ने।
आधुनिक विज्ञान में अणु शब्द का व्यवहार सर्वप्रथम किसने किया? रदरफोर्ड ने, नील्स बोर ने, जॉन डाल्टन ने, एवोगाड्रो ने। Right answer is option number D, Avogadro ने। पदार्थ के परमाणुवाद के प्रणेता थे Rutherford, Avogadro, Becquerel, Dalton. Right answer is option number D, Dalton. निम्नलिखित में कौन यौगिक है? स्टील, पीतल, रेत, हीरा। Right option is option number C, रेत। बारूद होता है तत्व, यौगिक, मिश्रण, तरल। Right option is option number C, मिश्रण। कोयला है तत्व, यौगिक, मिश्रण, इनमें से कोई नहीं। Right option is option number A, तत्व। हीरा है तत्व, यौगिक, मिश्रण, तरल। Right option is option number A, तत्व। जेम्स चैडविक ने किसकी खोज की थी? Electron, proton, neutron, positron. Right option is option number C, neutron. वैसे तत्व जिनकी परमाणु संख्या समान परंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न होते हैं कहलाते हैं अपरूप, समावयी, समभारिक, समस्थानिक। Right option is option number D, समस्थानिक। वैसे तत्व जिनकी परमाणु द्रव्यमान समान परंतु परमाणु संख्या भिन्न होते हैं कहलाते हैं समरूप, अपरूप, समावयी, समभारिक, समस्थानिक। Right option is option number C, option number C समभारिक। परमाणु के नाभिक में होते हैं न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन, इनमें से कोई नहीं। Right option is option number A, neutron और प्रोटॉन। इलेक्ट्रॉन का आविष्कार किसने किया? चैडविक ने, थॉमसन ने, गोल्डस्टीन ने, रदरफोर्ड ने। Right option is option number B, Thomson ने। पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला धातु तत्व है लोहा, एल्यूमिनियम, कैल्शियम, सोडियम। सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर बी, एल्यूमिनियम। पृथ्वी पर सबसे अधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व है ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, लोहा। Right option is option number A, oxygen. सोना का लैटिन नाम है अर्जेंटम, ऑरम, cuprous, natrium. Right option is option number B, aurum. चांदी का लैटिन नाम है argentum, aurum, cuprous, natrium. Right option is option number A, argentum. लोहा का लैटिन नाम है argentum, kalium, natrium, ferrum. Right option is option number D, ferrum. तांबा का लैटिन नाम है natrium, kalium, cuprous, aurum. Right option is option number C, cuprous. Torch में कौन सा सेल प्रयुक्त होता है? लेड संचायक सेल, डेनियल सेल, शुष्क cell, galvanic cell. Right option is option number C, शुष्क सेल। ऊष्माक्षेपी प्रतिक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है, ऊष्मा मुक्त होती है, ऊष्मा परिवर्तन नहीं होता है, ताप स्थिर रहता है। Right option is option number B, ऊष्मा मुक्त होती है। ऊष्मा शोषी प्रक्रिया प्रतिक्रिया में ऊष्मा का अवशोषण होता है, ऊष्मा मुक्त होती है, ऊष्मा परिवर्तन नहीं होता, ताप स्थिर रहता है। Right option is option number A, ऊष्मा का अवशोषण होता है। शुद्ध जल का पीएच मान होता है two, seven, nine, fourteen. Right option is option number B, seven. अम्लीय विलेय का पीएच मान होता है सेवन, सेवन से अधिक, सेवन से कम, शून्य। Right option is option number C, seven से कम होता है। क्षारीय विलेय का पीएच मान होता है सेवन, सेवन से अधिक, सेवन से कम, शून्य। Right option is option number B, seven से अधिक। उदासीन विलेय का पीएच मान होता है सेवन, सेवन से अधिक, सेवन से कम, शून्य। Right option is option number A, seven. उत्प्रेरक ऐसा पदार्थ है जो रासायनिक अभिक्रिया के वेग को बढ़ाता है, घटाता है, परिवर्तित करता है, इनमें से कोई नहीं। Right option is option number C, परिवर्तित करता है। रेडियो कार्बन तिथि निर्धारित पद्धति का उपयोग निम्न की आयु निर्धारण में किया जाता है: जीवाश्म, चट्टान, भवन, ये सभी। Right option is option number A, जीवाश्म। सौर ऊर्जा का स्रोत है नाभिकीय संलग्न, नाभिकीय विखंडन, नाभिकीय विस्फोट, श्रृंखला अभिक्रिया। Right option is option number A, नाभिकीय संलग्न।
भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है हवा में चांदी के बर्तनों का काला होना, मोमबत्ती का जलना, दूध से दही का बनना, पानी में चीनी का घुलना। Right option is option number D, पानी में चीनी का घुलना। निम्नलिखित में से कौन एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है? लोहे का जंग लगना, जल का वाष्प में परिवर्तन, दूध का दही में परिवर्तन, कोयले का जलना। Right option is option number B, जल का वाष्प में परिवर्तन। निम्नलिखित में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है? विद्युत बल्ब का जलना, पानी में शर्करा का घुलना, मोमबत्ती का जलना, लोहे की छड़ का चुंबकीकरण। Right option is option number C, मोमबत्ती का जलना। बॉक्साइट अयस्क है लोहे का, चांदी का, पारे का, एल्यूमिनियम का। Right option is option number D, aluminium का। सिनेबार अयस्क है चांदी का, पारे का, लेड का, सोने का। Right option is option number B, पारे का। कर्नलाइट अयस्क है जस्ता का, पारे का, चांदी का, मैग्नीशियम का। Right option is option number D, magnesium का। चांदी का अयस्क है bauxite, cuprite, argentite, hematite. Right option is option number C, argentite. Galena अयस्क है चांदी का, लेड का, पारे का, एल्यूमिनियम का। Right option is option number B, lead का। राजस्थान की जावर खान किस धातु के खनिज के लिए प्रसिद्ध है? जस्ता, पारा, एल्यूमिनियम, चांदी। Right option is option number A, जस्ता। मोनाजाइट अयस्क है सीसा का, थोरियम का, लोहा का, एल्यूमिनियम का। Right option is option number B, thorium का। हेमेटाइट नामक अयस्क से किस धातु का निष्कर्षण किया जाता है? सोडियम का, कैल्शियम का, एल्यूमिनियम का, लोहे का। Right option is option number D, लोहे का। इसी प्रकार से हमारे और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें, इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।